मित्रों जय सिया राम। आज Hindu jeevan gyan चैनल में मैं आपको एक ऐसी बात बताने जा रहा हूं जो अगर आपने कर लिया और मेरे बताए हुए चीज़ों को लाकर अगर घर में स्थापित कर ली तो यकीन मानिए लक्ष्मी आपके घर आने को विवश हो जाएंगी। मित्रों, यह सामग्री आपको करना क्या है कि कहीं भी पता कीजिए, किसी अच्छे दुकान में जहाँ जड़ी बूटी औषधियाँ मिलती हैं वहाँ से आप लीजिए। इसको बोलते हैं कि जैसे आपको मैंने एक मेरी एक वीडियो है अपने बच्चे को मेघा मेधावी कैसे बनाएं, उसमें हमने सफ़ेद गुंजे का जिक्र किया है कि सफ़ेद गुंजे को बकरी के दूध में मिक्स करके हाथों में लगाएं। मित्रों, इसमें आपको LaalGunja लाना है, बहुत सुलभता से उपलब्ध है। लाल गुंजे को लाइए, 21, 51, 101, 151 की संख्या में लाइए और अपने पूजा स्थल पर 21 लाल गुंजे को लक्ष्मी जी के सामने रखिए, पंचोपचार पूजा कीजिए, स्नान कराइए, इत्र चढ़ाइए और इत्र मोगरे का होना चाहिए। फिर उनको सिंदूर लगाइए गुंजे पे और उसके बाद धूप दीप दिखाइए। उसके बाद उस गुंजे को लक्ष्मी जी के पास रख दीजिए और उसमें से एक दो गुंजा उठाकर जहां आप पैसे रखते हैं वहां रख दीजिए या अपने व्यवसायिक स्थान पर रख दीजिए या अपने पर्स में एक रख लीजिए। अगर महिलाएं हैं तो वो अपने पर्स में रख लें। यकीन मानिए लक्ष्मी जी आपके घर में आने को विवश हो जाएंगी और वो चीरकाल तक अस्थायी रूप से आपके घर में निवास करेंगी। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आप लाल गुंजे की बी के बीज को ले आएंगे और लक्ष्मी जी को अपने घर बुलाएंगे ताकि आपके सारे कष्ट खत्म हों। क्योंकि लक्ष्मी की प्रधानता तो आप जानते ही हैं कि उनके बगैर न वस्त्र हो पाता है, न अन्न हो पाता है, न कोई वैभव हो पाता है। तो आरती में भी आपने सुना ही होगा कि खान पान का वैभव सब तुमसे आता, जय लक्ष्मी माता। तो आप लाल गुंजे को लाइए, स्थापित कीजिए और लक्ष्मी जी को बुलाइए। प्रसन्न रहिए, खुश रहिए और आशा करता हूँ कि आप धनाढ्य व्यक्ति बने। जय सिया राम।